क्यों था रिवाजेश रिवेशम्ल распq रिवर सिस्टाम इस में लास्ट वच कावेरी कावेरी Sist unjust जो है वह राइस करता है तला कावेरी इन दब्रह्मगिरी रेंज याद रखना है ब्रह्मघिरी रेंज यह कहा है यह आपका है वेस्टन घाट के कोडागू डिस्टिक में करनाटक में कोडागू डिस्टिक है वेस्टन घाट में ब्रह्मघिरी रेंज है वहाँ से कावेरी नदी ओरिजिनेट करती है flows towards west and drain into Bay of Bengal Bay of Bengal में यह जाके अपना पानी ड्रेन कर देती है और इसका लेंथ जो है वो 805 किलो मेटर है अब इंपोर्टेंट सिटी अगर देखें तो तिरुचुरापल्ली और इरोड है यह दोनों नदी जो है यह आपके तमिल नाडू में है अब स्लो कहा कहां से करते हैं तो करनाटक और तमिल नाडू कावेिरी रिफसिस्ट्म जो है आए दिन न्यूज में रहता है वो ड्यूटो वर्टरिप्व्श्प्यूट ठीक है वाटर ड्स्ंप्यूट है करनातर और तमिल नाडू के बीच में यह दोनों परिंड गया का पना लेते हैं और फिर भी इनका केस अभी तक सॉल्व हुआ नहीं है ठीक है तो खेर वो तो एक्स्टर नॉलिज था लेकिन आपको जो जानकारी रखनी है कि इन दो स्टेट्स से होकर वो गुजरती है लेफ्ट बैंक रिव्यूट्री है वो हरांगी है हेमावती है शिम्षा है अरकावत्ती है उसके बाद लक्ष्मन तीर था काविनी भावानी और नोयल ठीक है उसके बाद अमरावत्ती और मोयर यह सारी इंपोर्टेंट इसकी ट्रिब्यूट्रीज है देखिए मैप पे देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा यहां से ब्रह्मगिरी रेंज से यह काविरी ओरिजिनेट होती है और यह करनाटक से होते हुए तमिलनाडू एंटर करती है और यहां पे यह अपना वाटर ड्रिन करती है जाके बेव बेंगॉल में तो अब आगे बढ़ते हैं एक और रिवर है जो कि काफी फेमस है और न्यूज में भी रहता है फेमस है क्योंकि बहुत बड़ी रिवर नहीं है यह पेरियार रिवर सिस्टम जो है यह करेला की सबसे लंग भी नदी है और यह फेमस क्यों है क्योंकि एक तो पेरियार वाइ परियार डैम ठीक है जो कि अभी पॉइंट ऑफ कंटेस्टेशन है इसमें केरला और तामिलनाडू के बीच में वह भी इसी रिवर पे है आए दिन काफी यह रिवर जो है वो न्यूज में रहती है तो इसलिए इसके बारे में जान लेना चाहिए हम लोगों को तो लॉंगेस् तपी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी ऐसी नदियां जिनका की लेंच 700, 800, 900, 1000 ऐसे करके था उसके कंपरिसन में यह नदी बहुत छोटी है इसका सोर्स कहा है तो यह वेस्टन घाट में यह ओरिजनेट कर जाती है और ड्रेंस इंटू एरेबियन सी नर्मदा और तपी के तरह ही यह इस्ट में अपना वाटर नहीं ड्रेंड करके वेस्ट में जाती है फ्लो करती है और अरेबियन सी से जाके मिलती है यह नदी इंपर्टन सिटीज के अगर हम बात करें तो कोची और मलियत्तूर यह दो सिटीज है जो कि इस रिवर के बैंक पे है अब इडुकी ड कारे में मैं exact year मुझे याद नहीं है लेकिन अभी 2-3 साल पहले केरला में भयानक फ्लोड आ गया था तो वो फ्लोड इसी डैम के ओवर्फ्लो करने साय था और इसी रिवर में पानी जो है ओवर्फ्लो कर गया था जिसकारण से पूरा का पूरा केरला में लेना जरूरी है में भी हो सकता है कि फूचले मुला परियार डैम कौन से रिवर पर है अभी मुला परियार डैम जो है वह आपके नुज में चल रहा है क्यों क्यूंकि पॉइंट ऑफ कन्फिक्ट्ट जो है वो करला और तामिल नाडू के बीच में यह डैम है चलिए अब आगे हम लोग अपने questions के बारे में देख लेते हैं कि कौन-कौन से questions आने के chances हैं या कौन-कौन से patterns पे questions आते हैं CVT में परियार Tiger Reserve काफी famous Tiger Reserve है South India में यह कौन से नदी यहां पर कौन से नदी के bank पर located है तो इसमें से देखिए आप देख सकते हैं तो नाम सही पता चल रहा है कि यह परियार रिवर के bank पे है वेन गंगा एंड पेन गंगा आट्रिब्यूट्री आफ विच डिवर तो अगर आप इसमें देखे हैं तो इसका correct answer है गोदावरी ठीक है अब विच अब फॉल्वाइं रिवर फ्लोस थ्रू रिफ्ट वैली रिफ्ट वैली से मैंने आपको बताया था कि तीन रिवर फ्लो करती है नर्मदा तपी और दामोदर यह दामोदर रिवर सिस्टम जो है यह आपका जार्खंड और वेस्ट बेंगॉल इन दो स्टेट से होके गुजरता है और इसको सौरो अफ बेंगॉल भी कहा जाता था ठीक है जैसे आप लोग पढ़ते हैं कि सौरो अफ बिहार क्या है कोसी सौरो अफ चाइना वैंगो तो उसी तरह सौरो अफ बेंगॉल जो है हम लोग दामोदर को कहते थे अब नहीं क्यों क्योंकि दामोदर पे मल्टी दामोदर मल्टी पर्पस प्रोजेक्ट ये मल्टी पर्पस प्रोजेक्ट इंप्लिमेंट होने के बाद इस रिवर के फ्लो को काफी हद तक हम लोगोंने कंट्रोल कर लिया है अब जो है फ्लेडिंग बहुत कम आती है ठीक है तो ये तीन नदी आपको याद रखना है जो कि रिफ्ट वैली से होके गुजरती है तब देखिए इन में से चार ऑप्शन में से कौन सा है नर्मदा गोदावरी कृष्णा कावेरी तो नर्मदा राइ इंडिया की उसे हम लोग दक्षिन गंगा भी कहते हैं तो यहां देखिए ये गुदावरी है और इंद्रसागर डैम लोकेटेड इन मध्य प्रदेश इस बिल्ट ऑन विच आफ फॉल्लइं रिवर्स ठीक है तो अगर हम देखते हैं यमुना चंबल नर्मदा और कृष्ण तो इसमें से जो है वो राइट एंसर है आपका चंबल ठीक है नेक्स्ट क्वेस्चन पर अगर देखें विच आफ दा फॉल्लवीं रिवर्स फ्रेश वाटर डॉल्फिन फ्रेश वाटर डॉल्फिन के बारे में अगर हम बात करें तो यह जो है यह गंगा ब्रह्मपुत्र nadra river basin में मिलती है और इंडिया की एक्वेटिक अन्यमल नाशनल आक्वेटिक अनिमल जैसे नाशनल एकवेटिक अनिमल में फ्रेश वाटर डॉल्φिन जिसको प्लेंचेटिक डॉल्फिन भी कहते हैं वो है तो यह कहां मिलती है निल दी को भागलपूर यह एरिया आपका एक डिस्टिक है भिहार में यहां पे जो गंगानदी फिलोग करती है तो इस पूर एरिया को भागलपूर में जो गंगानदी का स्ट्रेच है उस पूरे एरिया को हम लोगों ने नाशनल गैंजेटिक डॉल्फिन पार्क घोशित कर रहा है जैसे नाशनल पार्क होता है टागर रिजर्व होता है वैसे ही डॉल्फिन पार्क है यहां भागलपूर में तो यह ध्यान रखना है तो देखिए गंगा पे तो है नहीं तीस्ता पे तो बिल्कुल भी नहीं है ब्यास पे भी नहीं है और लूनी इस दा करेक्ट एंसर तो चलिए इसी के साथ जो है हम लोग अपने इस लेक्चर को अभी फिलहाल यहीं पे विराम देते हैं क्वेस्चन्स जो है वो इसी टाइप के आपके पूछे जाएंगे इसके लिए आप एकदम निश्चिंत रहिए और एक्जाम में जादा समय नहीं है तो पूरा जी जान से अपना महनत कीजिए और जितना जादा हो सके रिविजन पे ध्यान दीजे क्योंकि एट लास्ट र रहिएगा अपना ध्यान रखिएगा इस चैनल को लाइक फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए तिल देन टेक क्यार स्टे सेव थांक्यू